अपने जिस विधायक से जेल मिलने गए थे अखिलेश, मानो उन पर तो मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। एक पर एक मुकदमों का सिलसिला यूं शुरू हुआ कि बस पूछिए ही मत। जी सही समझे, सपा विधायक irfan solanki की बात कर रहे हैं। मानो पुलिस उनके पीछे हाथ धोकर नहीं बल्कि नहा धोकर पीछे पड़ गई है। जेल में बंद irfan solanki पर गैंगस्टर एक्ट समेत कुल 3 नए मामले दर्ज हुए हैं, वो भी काफी गंभीर धाराओं में।
मुकदमा 386 427 जमीन को कब्जे करने से लेकर के है। ये मुकदमा संख्या 156/2022 जाजमऊ थाने में किया गया है। और तीसरा मुकदमा पुलिसकर्मी के साथ सड़क पर दुर्व्यवहार करने, कार्य में बाधा डालने और उनके साथ जो है उनके सरकारी कार्यों में पूरी तरह से गतिरोध पैदा करने से लेकर के है, जहां पे अव्यवस्था फैल गई थी, जो कि ग्वालटोली थाने में दर्ज किया गया है।
तो गिनते जाइए धाराएं, सुनते जाइए आरोप। पहले बात गैंगस्टर एक्ट की, तो kanpur पुलिस ने जाजमऊ में संगठित गिरोह बनाकर अपराध करने पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कुल 5 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया और गिरोह का सरगना बनाया irfan solanki को।
उत्तर प्रदेश गिरोह बंद व समाज विरोधी क्रियाकलाप अधिनियम के तहत गैंगस्टर एक्ट के तहत दर्ज किया गया है। और यह गैंग चार्ट 5 लोगों के विरुद्ध बनाया गया है, जिसमें सबसे पहला नाम है irfan solanki, दूसरा नाम है रिजवान सोलंकी, तीसरा नाम है शौकत पहलवान, चौथा नाम है इजराइल आटेवाला और पांचवा नाम है मोहम्मद शरीफ। ये एक गैंग चार्ट है और इस गैंग चार्ट के ऊपर बेसिस करके और साथ में इनके अन्य क्रियाकलाप, गतिविधि, आपराधिक कृत्य, इनकी हिस्ट्री शीट और इनके जितने भी पूर्व के मुकदमे हैं सभी का संज्ञान में लेते हुए और यह देखते हुए कि यह एक गिरोह है जो कि जमीन और जमीन से जुड़े अन्य जो कार्य हैं, जिससे दूसरे की जमीन पे कब्जा करना, बेदखल करना, लोगों को जो है जमीनों को गलत तरीके से हासिल करना इत्यादि कार्य कर रहा है। इस चीज को देखते हुए, मामले की गंभीरता को देखते हुए गैंगस्टर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके कल इसकी जांच आरंभ कर दी गई है।
गैंगस्टर की कार्रवाई में irfan solanki के साथ साथ उनके भाई रिजवान सोलंकी भी फंसे हैं। अब जरा irfan solanki के खिलाफ दर्ज दूसरा केस भी जानिए, जिसमें एक वायरल वीडियो को लेकर पुलिस अब एक्शन में आई।
वीडियो वायरल हो रहा था काफी दिनों से और वो वीडियो था एक पुलिसकर्मी के साथ, ट्रैफिक पुलिसकर्मी के साथ दुर्व्यवहार का, उसके साथ मिसहैंडलिंग का, उसके साथ काम में बाधा पहुंचाए जाने का, जो कि जांच के बाद पता चला कि वह ग्वालटोली का है। और ग्वालटोली के प्रभारी निरीक्षक ने यह भी पाया कि इस संबंध में 21/8/2021 को ग्वालटोली थाने में एक तस्करा भी पड़ा हुआ है। उस वीडियो को संज्ञान में लेते हुए ग्वालटोली के प्रभारी निरीक्षक ने ग्वालटोली थाने में एक मुकदमा दर्ज किया है।
अब जरा इस वीडियो के बारे में ये जान लीजिए कि ये वायरल वीडियो पिछले साल का है, जिसमें पुलिस वाले पर irfan solanki चिल्लाते हुए नजर आए थे। इतने पुराने वीडियो पर यूं केस दर्ज होने पर सवाल पूछा गया तो पुलिस का क्या कहना है, सुनिए।
विषय है अभी जो नए थाना प्रभारी वहां पे जिन्होंने ज्वाइन किया है उन्होंने इसका संज्ञान लिया है, उनको ज्वाइन किए 10 दिन हुआ है। बाकी थाना प्रभारियों ने इस तस्करे का संज्ञान क्यों नहीं लिया था, हम इस विषय पर भी विचार कर रहे हैं और ये भी पूछताछ करेंगे कि आखिर उन्होंने संज्ञान क्यों नहीं लिया।
ये मामला सिर्फ थाना प्रभारी तक नहीं था, इसमें सीपी साहब ने जो दूसरे पुलिस वाले साथ में थे उनको 1000 1-1 हजार का इनाम भी दिया था इसी मामले में। तो ये केवल थाना प्रभारी तक तो सीमित था नहीं, सीपी साहब असीम अरुण साहब थे तब की बात है।
देखिए, यहाँ पे ऐसे जितने भी मामले हैं जहां पर किसी के साथ भी गरिमापूर्ण आचरण या व्यवहार नहीं किया गया है, जो कि ड्यूटी पे कार्यरत किसी भी विभाग के लोग हैं, उन्हें पूरा अधिकार है कि वो अपनी बात को प्रथम सूचना को दर्ज करा सकते हैं। और चूंकि यह संज्ञेय अपराध है, प्रथम सूचना दर्ज कराई गई है, अतः प्रथम सूचना हमने स्वीकार करके इस पर अग्रेतर विवेचनात्मक कार्यवाही शुरू की।
तो क्या जिस तरह से खोज खोज कर मामले irfan solanki के खिलाफ दर्ज हो रहे हैं, क्या irfan solanki का हाल भी आजम खान जैसा होने वाला है? अब ये सवाल उठने लगे हैं। समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता आजम खान के खिलाफ जिस तरह रामपुर में एफआईआर की संख्या बढ़ती गई और उनकी विधायकी तक चली गई, उसी तरह कानपुर के सपा विधायक के ऊपर भी लगातार एफआईआर की संख्या बढ़ती जा रही है। आपको बता दें कि इरफान पर अब तक 17 मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। सपा विधायक irfan solanki के लिए 5 नवंबर की रात से ऐसा कहर बरसना शुरू हुआ कि उसकी चंगुल से निकलना विधायक के लिए बड़ा मुश्किल लग रहा है। 7 नवंबर को पड़ोसी महिला नाज के प्लॉट में आग लगी थी, जिसका आरोप सपा विधायक के भाई रिजवान सोलंकी और उन पर लगा था। 8 तारीख को उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी, जिसके बाद विधायक मौके से फरार हो गए थे। इसी दौरान पुलिस ने irfan solanki पर फर्जी आधार कार्ड बनाने की एक एफआईआर दर्ज की थी। एक महीने बाद irfan solanki ने अपने भाई रिजवान सोलंकी के साथ कमिश्नर के बंगले में सरेंडर कर दिया था। तब से लेकर अब तक irfan solanki तो जेल में है। उनको कानपुर जेल से महाराजगंज जेल शिफ्ट कर दिया गया, पर अब तक पुलिस 17 मुकदमे भी उनके खिलाफ दर्ज कर चुकी है, जिसमें 9 मुकदमे उन पर पहले के दर्ज हैं और अब 3 ये नए मामले।
साफ साफ अल्टीमेटम भी कि एक्शन अभी बाकी है। हाल यह है कि मुकदमे को फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाने के लिए कोर्ट में एक पत्र भी दाखिल किया गया है। तो जिस तरह से पुलिस irfan solanki पर एक्शन पर एक्शन ले रही है, उस पर आप क्या कहेंगे? क्या इरफान का हाल भी आजम खान जैसा होगा? क्या अखिलेश के इस करीबी के भी सबसे बुरे दिनों की ये शुरुआत है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। कानपुर से सिमर चावला के साथ रंजीत सिंह की रिपोर्ट, UP Tak।